नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश शेट्टी और बाजारों की चाल में चर्चा करने जा रहे हैं यहाँ पे कृषि फसलों के वायदा बाजार के बारे में। जानेंगे कि आज शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है और एक्सपर्ट्स का क्या कहना है कि एक्सपर्ट्स के द्वारा अनुमान के मुताबिक आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बनती हुई नजर आ सकती है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करें हम यहाँ पे कैसे सीड से। देख रहे हैं यहाँ पे कैसे सीड के नवंबर वायदा छह हज़ार तीन सौ बासठ पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है और तिरसठ सौ छियानवे का हाई लग चुका है। कैसे सीड की कीमतों को हमने काफ़ी समय से 6000 से लेकर इकसठ सौ के घरों में कारोबार एक सीमित दायरे में कारोबार करते हुए देखा है। कैसे सीड की कीमतें काफ़ी दिनों से एक रेंज बाउंड में कारोबार करती हुई नजर आई थी, लेकिन अब बीते दो से लगभग बीते दो ट्रेडिंग सेशन से देख रहे हैं कि कैसे सीड का जो वायदा बाजार है तिरसठ सौ के ऊपर निकला है, तिरसठ सौ के ऊपर ही कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल कैस्टर की कीमतों में अब कुछ हल्की फुल्की तेजी बनती हुई नजर आ सकती है। जो फंडामेंटल्स है वो ओवरऑल मजबूत ही है, पहले से ही एक्सपोर्ट डिमांड भी है और प्रोडक्शन भी कम रहने का ये अनुमान है इस बार कैस्टर सीड का, क्योंकि बुआई का रकबा कम देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल रुझान कैस्टर में तेजी का ही है। अब जानकार यहाँ से बता रहे हैं कि पोजिशनल बेसिस पे पोजिशनल बेसिस की बात करें तो कैस्टर में चौंसठ सौ से पैंसठ, चौंसठ सौ से चौंसठ सौ पचास का लेवल देखने को मिल सकता है। वहीं अगर इससे आगे निकलता है तो भाव पैंसठ सौ से छियासठ सौ तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है। तो कैस्टर में ओवरऑल तेजी का रुझान देखने को भी हाल फिलहाल में मिल सकता है। बात करें यहाँ से अगर आप बिनौला खल की, तो बिनौला खल का दिसंबर वादा देख रहे हैं चौबीस सौ तेरह पर है, पौने दो फीसदी की करेक्शन के साथ। देख रहे हैं आज बिनौला खल की कीमतों में और गिरावट बनती हुई नजर आ रही है। सुबह के कारोबारी सत्र के मुकाबले शाम के कारोबारी सत्र में बिनौला खल का वायदा बाजार अब कुछ और नरमी के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल अब बिनौला खल की कीमतों में एक हल्की सी करेक्शन और देखने को मिल सकती है, लेकिन जानकारों का कहना है कि निचले स्तरों पर बिनौला खल में खरीदारी भी जरूर निकलेगी, जो कीमतों को एक बार फिर से ऊपर में लेके जाएगी। बात करें यहाँ से अगर मसाला कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं कि धनिया का नवंबर वायदा सात हज़ार नौ सौ छिहत्तर पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, आधे फीसदी की तेजी के साथ। और बात करें जीरा की, तो जीरा का नवंबर वायदा चौदह हज़ार पाँच सौ नब्बे पर है, चौदह हज़ार छह सौ का हाई लगा चुका है। और टर्मेरिक यानी हल्दी का नवंबर वायदा सात हज़ार दो सौ सत्तर पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि मसालों का वायदा बाजार आज भी कुछ सुस्ती के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन हाजिर बाजारों के अंदर मसालों की कीमतों में त्योहारी मांग का सपोर्ट दिखता हुआ नजर आ रहा है। भले ही जो एक्सपोर्ट डिमांड है मसालों की वो ऊंची कीमतों रहने की वजह से कम होती हुई नजर आई हो, लेकिन हाजिर बाजारों के अंदर अभी हाल फिलहाल में त्योहारी मांग की वजह से मसालों की कीमतों को एक सपोर्ट मिलता हुआ नजर आ रहा है, जो कि दिवाली तक अभी जारी रह सकता है। तो हाजिर की कीमतों में मसालों में अभी तेजी ही देखने को मिलती रहेगी। वायदा बाजार में थोड़े जो नरम, जो थोड़े सेंटिमेंट्स थोड़े कमज़ोर बनते हुए नजर आए हैं, जैसे कि जीरे का जो स्टॉक है एडिक्वेट है अभी मंडियों में भी और व्यापारियों के पास भी, दोनों के ही पास भरपूर स्टॉक है, पर्याप्त मात्रा में है। दूसरा, हल्दी की जो प्रोडक्शन, हल्दी की जो अगली फसल होगी अच्छा होने का अनुमान लगाया जा रहा है। तीसरा, अगर धनिया की बात करें तो धनिया की, धनिया में थोड़ा बहुत तेजी देखने को मिल सकती है, क्योंकि धनिया का जो स्टॉक है वो थोड़ा कम बताया जा रहा है, जिसकी वजह से धनियों में थोड़ी तेजी देखने को मिल सकती है। लेकिन हाल फिलहाल में अभी मसालों की कीमतों में वायदा बाजारों की बात करें तो एक हल्की फुल्की सी जो सुस्ती है वो देखने को मिल सकती है। हालाँकि हाजिर बाजारों में कीमतों में तेजी का रुख अभी देखने को मिल रहा है। बात करें यहाँ से अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की तो देख रहे हैं कि ग्वार गम का नवंबर वायदा ग्यारह हजार चार सौ बयासी पर कारोबार कर रहा है, साढ़े तीन फीसदी की तेजी के साथ। और ग्वार सीड का नवंबर वायदा छह हजार तीन सौ तिरालीस पर है, दो फीसदी की तेजी के साथ। देख रहे हैं कि ग्वार कॉम्प्लेक्स आज भी एक अच्छी खासी तेजी के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल कच्चे तेल की कीमतों में तेजी बनती हुई नजर आ रही है काफी अच्छी खासी। ओवरऑल जो वैश्विक स्तर पर कच्चे तेल की मांग निकल के सामने आई है, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों को सपोर्ट मिलता हुआ नजर आ रहा है कहीं ना कहीं। और दूसरा, इस बार ग्वार का जो उत्पादन है कम रह सकता है पिछले साल के मुकाबले, लगभग आधा, लगभग 50 से 60 फीसदी तक कम रह सकता है इस बार ग्वार का उत्पादन, क्योंकि इस बार ग्वार की बुआई के समय बारिश ज़्यादा देखने को मिली थी, जिसकी वजह से बुआई नहीं हो पाई और ग्वार की कीमतों में अभी तेजी का रुख देखने को मिल रहा है। दूसरा, अभी ग्वार का जो पहले का जो स्टॉक था, जो सालों से किसानों के पास, व्यापारियों के पास रखा हुआ था, वो अब इस्तेमाल में हाँ आने लगा है। अब धीरे-धीरे करके स्टॉक खपने लगा है, क्योंकि इंडस्ट्रियल डिमांड थोड़ी ज़्यादा निकल रही है। अभी ग्वार की इंडस्ट्रियल डिमांड ठीक-ठाक देखने को मिल रही है। और दूसरा, ग्वार का जो एक्सपोर्ट है उसमें थोड़ी हल्की सी नरमी देखने को मिली है, क्योंकि भारत के अंदर ग्वार की कीमतें ऊंची देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से ऊंची कीमतों पर एक्सपोर्ट थोड़ा कम देखने को मिला है। लेकिन इंडस्ट्रियल डिमांड भारत की ग्वार की ठीक-ठाक देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से, और जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है ग्वार में अभी तेजी का, वो है आपका कच्चा तेल की कीमतों में तेजी आना। तो कच्चे तेल की कीमतों में जब तक अभी तेजी आती रहेगी, ग्वार की कीमतों को सपोर्ट मिलता रहेगा। और जानकार अब यहाँ से बता रहे हैं कि ग्वार अगर 12,000 का लेवल टच कर लेता है तो ग्वार गम 12,000 के पार भी जाता हुआ नजर आ सकता है, और वहीं ग्वार सीड में भी पैंसठ सौ के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल रुझान ग्वार गम और ग्वार सीड में अभी तेजी वाला देखने को मिल सकता है। बात करें यहाँ से अगर अब खाद्य तेल की, तो देख रहे हैं कि मस्टर्ड सीड का नवंबर वायदा आठ हज़ार चार सौ पर कारोबार कर रहा है, डेढ़ फीसदी की तेजी के साथ। रिफाइंड सोया तेल का नवंबर वायदा बारह सौ छियासठ पर है, सवा एक फीसदी की तेजी के साथ। और सोयाबीन का नवंबर वायदा पाँच हज़ार तीन सौ पैंतालीस पर है। देख रहे हैं कि खाद्य तेलों का बाजार आज भी कुछ एक नरमी के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। हालाँकि sarson की कीमतों में पहले के मुकाबले कुछ वायदा बाजार में कुछ हल्की सी खरीदारी निकली है निचले स्तरों से, लेकिन पहले वाला लेवल देखने को नहीं मिल रहा है जो हमने सतासी सौ, छियासी सौ, अट्ठासी सौ आते हुए देखा था। वो sarson की कीमतों में कीमतें अब नहीं देखने को मिली वायदा बाजार के अंदर, भले ही स्टॉक कम हो, लेकिन अब जो सेंटीमेंट बनते हुए नजर आ रहे हैं sarson के वो कुछ इस प्रकार हैं, जैसे कि जो बुआई अब जैसे sarson की चालू हो जाएगी या हो चुकी है कई जगहों पर, तो फसल थोड़ी लेट आने आ सकती है मंडियों के अंदर। दूसरा, अभी जो sarson की बुआई चल रही है उसका जो उससे जो उत्पादन होगा वो दोगुना होने का अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि इस बार sarson किसानों को काफ़ी अच्छी कीमतें मिली हैं, जिसकी वजह से किसानों का जो रुझान है अन्य फसलों की बजाय sarson की तरफ भी बढ़ा है। तो अगर sarson का उत्पादन ज़्यादा होता है, अभी तो फ़िलहाल जानकार और विशेषज्ञ दोगुना बता रहे हैं कि इस साल जितना हुआ है अगली अगली फसल में उससे ज़्यादा देखने को मिलेगा, लगभग दोगुना देखने को मिलेगा। अगर ऐसा होता है तो sarson की कीमतों में नरमी देखने को मिल सकती है, क्योंकि आवकें ज़्यादा बढ़ जाएंगी, तो जो सप्लाई है मार्केट के अंदर, मंडियों के अंदर भरपूर रहेगी, अगर किसान कंटिन्यूसली लाते रहते हैं, रोक रोक कर नहीं लाते हैं तो। लेकिन जब तक नई फसल की आवक होती है तब तक किसान के पास अच्छा खासा समय है sarson से अच्छा मुनाफा कमाने का। किसान चाहे तो नई sarson की आवक होने पर भी अपनी sarson बेच सकते हैं, या फिर जैसा भी कर रहे हैं रोक रोक कर बेच रहे हैं, किसान वैसे भी अपनी sarson अभी बेच सकते हैं। नई फसल की आवक होने पर क्या होगा कि जब नई फसल आएगी sarson की, उसमें नमी की मात्रा ज़्यादा होगी, जिसकी वजह से जो पुरानी sarson है उसकी जो कीमतें हैं वो पहले से ही बढ़ जाएंगी। ओवरऑल रुझान sarson में तेजी का ही है हाजिर में। अभी हम देख रहे हैं कि कुछ कुछ जगहों पर sarson अभी भी 9200 के ऊपर बिकती हुई नज़र आ रही है। तो sarson की कीमतें इस बार भी काफ़ी अच्छी खासी अभी भी हाल फिलहाल में देखने को मिल रही हैं। बात करें यहाँ से सोयाबीन की, तो सोयाबीन की जो फसल है बड़े पैमाने पर भारी बारिश के चलते खराब होती हुई नजर आई है। किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। किसी किसी किसान की ये हालत भी है सर सोयाबीन में कि उनकी पूरे का पूरा खेत भारी बारिश से नष्ट हो गया, जिसकी वजह से उनकी पूरी सोयाबीन की कटी कटाई फसल जो थी वो भी नष्ट हो गई है। किसानों का इतना नुकसान हो चुका है। लेकिन कुछ किसान ऐसे भी हैं जिनकी कुछ फसल बच बच गई है, लेकिन भारी बारिश होने की वजह से नमी की मात्रा ज़्यादा है, और जब नमी की मात्रा ज़्यादा होती है, बारिश ज़्यादा पड़ जाती है सोयाबीन की फसल पर, तो जो फसल है वो दागी हो जाती है और उस, उसका जो रेट है वो थोड़ा कम देखने को मिलता है। और दूसरा, अभी जो सरकार ने फैसला लिया था कि सोयाबीन मील का आयात किया जा रहा है, उसकी वजह से भी सोयाबीन की कीमतों पर एक दोहरी मार पड़ती हुई नजर आ रही है। और सरकार ने अब जैसे कि sarson के फ्यूचर ट्रेडिंग पर रोक लगा दी है, खाद्य तेलों पर स्टॉक लिमिट लगा दी है और उससे पहले पोर्टल भी लॉन्च किया था कि व्यापारियों को, मिलरों को इस पर अपना स्टॉक का, स्टॉक के बारे में बताना होगा कि किसके पास कितना स्टॉक है। तो इन सभी स्टेप्स के चलते जो सरकार ने उठाए हैं, जितने भी कदम सरकार ने खाद्य तेल की कीमतों को कम करने के लिए उठाए हैं, वो कहीं ना कहीं खाद्य तेल की कीमतों पर असर डाल रहे हैं। लेकिन असर इतना नहीं है खाद्य तेल पर कि जो कीमतें हैं पहले वाले, जैसे कि इस साल के शुरुआत में थी sarson तेल 130 से 140 रुपए था, तो उस पर बिकता हुआ नजर आया। हालाँकि सोयाबीन की कीमतों में कुछ नरमी हमने आती हुई देखी है, लेकिन किसानों को यहाँ पे सतर्क रहने की ज़्यादा आवश्यकता है, ऐसा अभी जानकारों का मानना है जो किसानों के हित में फैसला लेते हैं। उनका कहना है कि आंकड़े अभी ये बताए जा रहे हैं कि सोयाबीन का उत्पादन पिछले साल के मुकाबले लगभग चौदह फीसदी ज़्यादा रह सकता है, उत्पादन ज़्यादा रह सकता है। लेकिन विशेषज्ञों का, जानकारों का और किसानों का यहाँ पर एक सवाल उठता है सोयाबीन को लेकर कि बुआई के समय बीज था नहीं, ना ही सरकार ने आयात किया, तो बुआई बढ़ी कहाँ से? और अगर ये बुआई बढ़ भी गई है और अगर उत्पादन के आंकड़े ज़्यादा बताए भी जा रहे हैं, तो भारी बारिश ने किसानों का इतना नुकसान किया है कि उत्पादन कम रहेगा ही रहेगा। तो जो आंकड़े हैं वो जितने अभी बताए जा रहे हैं उससे जो उत्पादन है काफ़ी कम ही रहने की आशंका है। और अगर जो फसल मंडियों में आती भी है तो वो भी नमी वाली आएगी अभी। तो किसान चाहें तो sarson की तरह यहाँ पे अपनी फसल रोक कर सुखाकर अच्छी कर सकते हैं, जिसकी वजह से उन्हें आगे चल के जो सोयाबीन है उनका अच्छा दाम मिलता हुआ नज़र आ सकता है। तो किसानों का यहाँ पे सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। किसान किसी के अभी बहकाए में ना आए कि सोयाबीन के आंकड़े बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे होंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ उत्पादन के आंकड़ों पर भी सोयाबीन में मंदी तेजी का फैसला नहीं किया जा सकता। खपत के आंकड़े, कितना स्टॉक पहले था, कितना स्टॉक कहाँ जा रहा है, उसके भी आंकड़े इंपॉर्टेंट है, उसके आंकड़े भी इसमें एक खास प्रभाव डालते हैं। दूसरा, अब सरकार भी बायोडीजल बनाने पर जोर दे रही है, उसमें भी सोयाबीन का यूज़ किया जा रहा है, उसमें भी सोयाबीन का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी वजह से जो कुछ स्टॉक है सोयाबीन का वो वहाँ भी डाइवर्ट हो रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ उत्पादन के आंकड़े जो जारी किए गए हैं एक जगह बैठकर, उनसे ये पता लगाया नहीं जा सकता कि सोयाबीन में तेजी रहेगी या मंदी। किसानों को पता है कि बीज था नहीं, बुआई कम हुई है, सिर्फ एक राज्य में नहीं हर राज्य में बुआई कम हुई है। और दूसरा, भारी बारिश से भी सोयाबीन की फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। तो दो फैक्टर ऐसे हैं जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और सवाल उठा देने वाले हैं सोयाबीन के उत्पादन के आंकड़ों के ऊपर। तो किसानों को यहाँ पे सतर्कता बरतने की ज़्यादा ज़रूरत है। अब किसानों के ऊपर ये निर्भर करता है कि वो अपनी सोयाबीन की फसल अभी बेचेंगे या फिर रोक के रखेंगे। ये पूरा का पूरा जो निर्णय है ये सिर्फ और सिर्फ किसानों का है कि उनको आगे जाके अभी क्या करना है सोयाबीन के अंदर।
तो आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं वो हमारे YouTube channel market times TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिलहाल बाजार की चाल में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।